नमस्कार दोस्तों, UPVC Windows training video series में हम आपको बता रहे थे कि प्रोफाइल सिलेक्शन के लिए आपको क्या-क्या ये जो सर्टिफिकेट दिए हुए होते हैं इसमें क्या-क्या चेक कर सकते हैं। तो इसमें पहली चीज़ हमने बताई थी, आप चेक कर सकते हैं Tensile Strength. तो Tensile Strength की जब हम बात करते हैं ना, तो ये MPa में दी हुई रहती है। तो जैसे यहाँ पे मैंने तीन की लिखी हुई है, MPa मतलब megapascals में दी हुई रहती है कि भाई कितनी Tensile Strength भी ये देखिए कितनी मजबूत है। आप ऐसे लेमन टर्म में ऐसे देख लीजिए, Tensile Strength, hardness और इम्पैक्ट टेस्टिंग। तो ये तीनों को मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए ये नंबर देखने भी ज़रूरी है, बट आपको ये भी चेक करना है। आप कस्टमर के यहाँ तो यही देखेंगे ना कि भाई पहली चीज़ कलर ऐसे फेड तो नहीं हो रहा है, पीला तो नहीं पड़ रहा है यूवी रेडिएशन से, क्योंकि वो तो मेजर चीज़ें हैं। अगर वो पड़ रहा है तो इन नंबर का कोई मतलब नहीं है, है? और वो नहीं पड़ रहा है तभी आप चीज़ें चेक करेंगे कि भाई ठीक है। और उसके बाद जब हम Tensile Strength की बात करते हैं ना, तो Tensile Strength, अ, MPa में हमने बताया है, तो ये देखिए ये तीन की है, ये अट्ठावन है एस सी एल कोरा की, बहुत अच्छी है, जिसमें जितनी ज़्यादा हो उतना अच्छा है। चौवालीस है आपकी लेसो की, हम्म, ये इन्हीं के नंबर्स दिए हुए हैं, और अड़तीस है इंडोप्लास्ट पी एस पी की। बट सिर्फ एक चीज़ नहीं पकड़नी है आपने। उसके बाद जैसे ये देखिए hardness जो है ये अस्सी है आपकी एस सी एल कोरा की, और अठहत्तर और अस्सी, क्योंकि इसके भी दो टेस्टिंग थे। आप ये जो Tensile Strength थी ना, ये इनके श्रीराम इंस्टीट्यूट की है जो एस सी एल कोरा की है, और ये ए टी एम वाई लैब्स की है। तो हम डायरेक्ट कंपेयर भी नहीं कर सकते, बट हाँ आपको एक आइडिया आएगा कि उन्नीस बीस का अंतर है दोनों में, और ये, अ, बीस है और ये उन्नीस है। और ऐसे hardness तो दोनों की सेम इंस्टीट्यूट की थी, और अस्सी अस्सी दोनों की आ रही थी जब हम लेसो और एस सी एल कोरा की बात करते हैं। हम देखिए ये दोनों प्रोफाइल हमको अच्छी लगती है, बट हम आपको सिखा रहे हैं कि आप कैसे प्रोफाइल सेलेक्ट करें, क्योंकि इसके अलावा जब आप दूसरी प्रोफाइल इसमें रखेंगे तो आप कैसे कंपेयर करें, तो ये वीडियोस आपको आइडिया देंगे। ये वीडियोस के बेस पे हम कभी नहीं चाहते कि आप वो प्रोफाइल ख़रीद लें, क्योंकि ऐसा हो सकता है हमने कोई चीज़ मिस करी हो। हम सिर्फ आपको कंपैरिजन करना सिखा रहे हैं, क्योंकि जब एक साथ आप कोई बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हैं या फिर आप सोच रहे हैं कि UPVC Windows लगाएं, तो आपके पास क्वेश्चंस आते हैं आप क्या चेक करें, तो हम आपको गाइड कर रहे हैं कि भाई इन चीज़ों से आप स्टार्ट कर सकते हैं। वरना आप ये देख सकते हैं कहीं पे ये पहले लगी हुई है, सबसे बेस्ट मेथड तो वही है, वहाँ पे देख सकते हैं वेंडर की भाई कितने साल पहले कहाँ कहाँ लगी हुई है, उनका जाके काम चेक कर सकते हैं। जो बाहर सूरज की साइड पे जो खिड़कियाँ हैं वो कहीं पीली पड़ी हैं कि नहीं पड़ी हैं, तो वो सब चीज़ें तो सबसे अच्छी रहती हैं इन सब चीज़ों से, है। बट फिर भी आप ऐसे चेक कर सकते हैं। फिर जैसे thermal conductivity की बात करते हैं ना, तो ये आपकी वाट पर मीटर केल्विन में रहती है या फिर वाट पर मीटर स्क्वायर केल्विन में रहती है। जैसे एस सी एल कोरा की point two two watt per metre kelvin में है, मतलब एक मीटर की छड़ में इतना टेम्परेचर डिफरेंस आएगा पॉइंट टू टू वाट का है, इतने, इतना टेम्परेचर डिफरेंस आएगा और केल्विन। और यही पॉइंट वन सिक्स है, जितना कम होता है उतनी ज़्यादा thermal conductivity होती है। तो लेसो की ये पॉइंट वन सिक्स है, बट ये मीटर स्क्वायर केल्विन में है। तो हम, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि ये डब्लू बाय मीटर केल्विन, क्योंकि एक इन्होंने एक मीटर लिया था बट उसकी थिकनेस भी तो होनी चाहिए थी। अगर वो वन मीटर की थिकनेस भी रहती तो फिर उसका मैं ये मान के चल रहा हूँ कि सेम आएगा, या फिर ये भी देखिए कि उन्नीस बीस होगा, बट आपको पता लगेगा कि भाई ये वाट पर मीटर केल्विन में है और ये megapascal में है, आपको थोड़ा आइडिया आया। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ डेंसिटी, जो डेंसिटी रहती है ना इनकी, जैसे इसकी देखिए ये 1.5 ग्राम पर क्यूबिक पर सीसी है, हम्म, तो इसकी भी 1.5 है, इसकी भी 1.5 है, तो दोनों की सेम है डेंसिटी। तो आपको ऐसे थोड़ा-थोड़ा आइडिया आया। बाकी आपके कोई क्वेश्चन होंगे तो कमेंट कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।